इस फिल्म में दिखाए गए सभी दृष्ष पलावा सिटी में आज के जीवन के असली दृष्ष है। और हमें खुशी है कि आज वो सपना साकार हो गया है। इस वक्त फेज वन में 270 एकर से अधिक शेत्र का काम बहुत तेजी के साथ पूरा हो चुका है। और पूरा करते हुए ऐसी जिन्दगी जीते हैं जो सिर्फ लाइफ स्टाइल से कहीं आगे है। शेहर में जोश की गूंच बरकरार रखने और आपके सपनों को साकार करने के लिए पलावा कई खूबियां पेश करता है। जिसमें है फीफा स्टैंडर्ड फुटबॉल स्टेडियों। यहां सपनों सा ऐसा अफसर भी है जिसमें आपको फुटबॉल सीखने का मौका मिलता है। आर्सनल सॉकर स्कूल के कोचिस से जो यहां नियमिद वर्क्शॉप्स करते हैं ताकि आप अपने खेल को नई उचाईयों तक ले जा सके। दूसरे स्पॉट्स में आपकी तिलचस्पी और जुनून को पूरा करने के लिए यहां एक मल्टी स्पॉट्स अरीना भी है। साथी खूबसूरत और हरे भरे क्रिकिट ग्राउंज हैं जहां नियमित रूप से टॉनिमंस होते रहते हैं। इसके साथ यहां है नेवर हुट क्लाब हाउसेज जहां हर वो सुविधा मौजूद है जो आप चाहते हैं। यहां रहकर आप जान जाएंगे कि जी भर के जिन्दगी जीने का असली आनत किसे कहते हैं। इस शहर को पूरे साल गुलजार और जिन्दा दिल बनाए रखने के लिए यहां अक्सर ऐसे कला और सांस्कृतिक कारेक्रम होते रहते हैं जो यहां रहने बालों की कलपना की उड़ान और जोश को बढ़ावा देते हैं। आपको इंस्पायर करने के लिए यहां कला के इंस्टिलेशन्स भी हैं। जैसे LED रोशन ग्लोग, बटरफ्ला इंस्टिलेशन्स या क्रीन इंस्टिलेशन्स जो धातूँ की कत्रनों से बनाए गए हैं और जो पर्यावरण के लिए पलावा के कमिट्मेंट का प्रतीक है। ख्याल रखने के अलावा यहां दो कारियरत ICSE स्कूल्स हैं। लोठा वर्ल स्कूल और पवार पब्लिक स्कूल्स यह यहां आने वाले 20 स्कूल्स में से पहले दो हैं जो विश्वास दिलाते हैं कि इस शहर की अगली पीड़ी को बहतरीन शिक्षा प्राप्त होगी। और साठे चार लाख स्क्वेर फीट का एक्स्पीडिया मॉग जल्द ही खुलने वाला है। जहां पलावा के नागरिकों को जाने माने ब्रैंड्स मिलेंगे जिन्हुने इस रुमान चक और खुपसूरत रीटेल दुन्या में हमारे साथ पहले ही भागेदारी कर ली है। पलावा की सभी सुविधाओं को सुचारू रूप से चलाने के लिए हमारी प्राविट गवर्निंग बॉडी भी है। PCMA पलावा सिटी मैनेजमेंट असोसियेशन जो हर चीज़ को बिना रुकावट चलाने के लिए जमिदार है। मसलन बिजली और पानी की निरंतर सप्लाई से लेकर कई सारी उच्छ क्वालिटी मगर किफायती सेवाएं प्रादान करना। पलावा ने IPM के साथ इस शहर को स्मार्ट सिटी बनाने और बुन्यादी सुविधाएं देने के लिए हाथ मिलाया है। लेकिन हम जानते हैं कि शहर उन घरों से बनता है जिन में खुशियां बसती है। और हमें यकीन है कि पलावा के घरों में रहने वाले खुशी और सुकून की जिन्दगी गुजारेंगे। बहतरीन प्लानिंग और खुबसूरती से बनाए गए इन वर्ल्ड क्लास एक, दो और तीन बी-एच के में आली शान इंटीरियर्स और शानदार फिटिंग्स हैं। और इनके संडेक से सबही नजारे बेहत खुबसूरत नजर आते हैं। इस साड़े चार हजार एकड में पहले खुबसूरत अनुभव पलावा को, फिलहाल 23,000 से ज्यादा परिवारों ने अपने उच्वल भविश्य के लिए चुन लिया है। अभी तक 13,000 घरों को हैंड ओवर किया जा चुका है। हर महिने 500 से ज्यादा घरों की डिलिवरी हो रही है, जिसने आज पलावा को इंडिया का सबसे तेजी से बढ़ता शहर बना दिया है। आज पलावा उस मोड पर खड़ा है जिस पर 2003 में गुड़गाओं था। इस अलाके में MMRDA की योजना अगला BKC जैसा बिजनिस हब बनाने की है। और साथ ही पलावा के आफिसस की तरफ दुनिया के जानेमाने कॉपरिट्स और स्टार्ट अप्स आकरशित हो रहे हैं। जिसकी बदालत इस एरिया में लाखों नई नौकिया उखलत होंगी और यहां के रेस्डेंशल रियल एस्टेट के दामू में काफी उच्छाल देखा जाएगा। इसके अलावा इस इस लाके में जबरदस्ट इंफ्रस्ट्रक्चर भी तैयार किया जा रहा है क्योंकि कल्यान दुम्मिविली का नाम इंडिया के 98 स्मार्ट सिटीज की सूची में है। यहां अपग्रेड किया जा रहा है दीवा स्टेशन जो अगला थानी स्टेशन बनने वाला है। चल्द बनने वाला नवी मुंबई इंटरनेशनल एपोर्ट पलावा से सिर्फ 25 मिनिट की दूरी पर होगा। आज पलावा में खरीदारों को उनके निवेश पर जबरदस्त मुनाफ़ा कमाने का वही सुनहेरा मौका मिल रहा है जो गुड़गाओं में आज से 12 साल पहले मिला था। इतनी शांदार संभावनाओं के साथ बलावा न सिर्फ आर्थिक रूप से बहुत पाइदेमन निवेश है बलकि यहां के नागरिकों के लिए सबसे अनमूल दौफा भी है वो है सुरक्षित और खुशाल माहो जहां आपके परिवार के हर सदस्य के लिए उनकी काबियत को निखारने और तराशने के अनेक अवसर मौजूद है तो आईए विकास कीजिए खुशाली पाईए और अपने सपने साकार कीजिए अनंद संभावनाओं के इस शहर में जिसे आपका इंतजार है